हमारी डील हुई है, वो डील हुई है सांप्रदायिक शक्तियों को रोकने के लिए, वो डील हुई है संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए, वो डील हुई है भाजपा मुक्त भारत बनाने के लिए, डील हुई है दस लाख नौकरी का वादा था, दस लाख और रोजगार का, बीस लाख नौकरी रोजगार देने के लिए। अब आपको बताना पड़ेगा कि आप दिल कहाँ दे बैठे हैं। समाजवादियों के साथ आपका दिल है या सांप्रदायिक शक्तियों को फिर से दिल दे बैठे हैं। लेकिन कहीं पर निगाह है, कहीं पर निशाना, खोज रहे हैं नया ठिकाना। ठीक है, हार हार है, लेकिन उस हार से अगर कोई ये बहाना खोज रहे हैं, हार का बहाना बनाकर कहीं और ठिकाना खोज रहे हैं, तो ये भी जनता सब समझ रही है, देख रही है। आज जिस समय वो ये राग छेड़ रहे हैं, इसमें मनसा उनकी ठीक नहीं लग रही है, उनके मनसा पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
एक बात तो
जनता ने झोली भरकर सभी पिछड़े, अति पिछड़े, दलित, महादलित, गरीबों ने, सभी ए टू जेड सभी लोगों ने, हमारे भाइयों ने अपना आशीर्वाद तेजस्वी यादव जी के ओजस्वी प्रतिभा को दिया है। इस बात से कोई इनकार कर सकता है? बीजेपी का भाषा बोल करके आप चाह रहे हैं असली मुद्दे से ध्यान भटकाना, ये संभव है? इसलिए हम कह रहे हैं ये उनके लिए बड़ी भूल होगी अगर वो इस तरह से फिर से उन्हीं सांप्रदायिक शक्तियों के इशारे पर ये सारा काम करते हैं।
नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुंदर कुमार। जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा लगातार बिहार की राजनीति में और महागठबंधन के साथ साथ जदयू पे एक सवाल और एक शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, वो है डील शब्द। डील शब्द अब इतना चल रहा है, लेकिन महागठबंधन से लगातार उस पर यही कहा जा रहा है कि डील हुई थी गरीबों के, के राज के लिए, गरीबों के सरकार के लिए, वंचितों के लिए, शोषितों के लिए। ये सारी बातें समझ में आ रही थी। हमारे साथ राजद से, से मृत्युंजय तिवारी जुड़े हुए हैं, बात करेंगे। डील को लेकर के चर्चाएं चल रही है और कहा जा रहा है कि डील की वजह से जदयू कमजोर हो रही है। क्या आपको लग रहा है कि जदयू कमजोर हो रही है?
देखिए, आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी का ये पूरा मामला प्रकरण जेडीयू का आंतरिक मामला है और जेडीयू नेतृत्व इसे देख रहा है। और लेकिन आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी जिस बात को लेकर लगातार डील का सवाल खड़े कर रहे हैं, हम तो सार्वजनिक रूप से बिहार की जनता को ये बताना चाहते हैं कि हमारी डील हुई है, वो डील हुई है सांप्रदायिक शक्तियों को रोकने के लिए, वो डील हुई है संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए, वो डील हुई है भाजपा मुक्त भारत बनाने के लिए, डील हुई है दस लाख नौकरी का वादा था, दस लाख और रोजगार का, बीस लाख नौकरी रोजगार देने के लिए, बिहार की जनता की भलाई के लिए डील हुई है। लेकिन आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी, जिस समय ये सारी चीज़ों का डील हो रहा था, आप भी साथ थे, लेकिन अब आपको बताना पड़ेगा कि आप दिल कहाँ दे बैठे हैं। समाजवादियों के साथ आपका दिल है या सांप्रदायिक शक्तियों को फिर से दिल दे बैठे हैं? अब ये जनता जानना चाहती है, उनको ये बताना होगा कि उनका दिल किसके साथ हुआ है। ये महागठबंधन के नाव में बिहार की बारह करोड़ जनता सवार है। इस नाव में जो छेद करेगा, जनता उसे खुद ही नाव से उतार देगी। सबको पता है कि 2020 में विधानसभा के चुनाव में श्री तेजस्वी यादव जी को बिहार की जनता ने झोली भरकर आशीर्वाद दिया और सबसे बड़े दल के रूप में विधानसभा में राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन का नेतृत्व करता तेजस्वी यादव जी उस समय चुनाव में थे। तो दो चार सीटों से संख्या बल का खेल है, सरकार बनाने से चूक गए। लेकिन आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने बीजेपी के इस खतरनाक डिजाइन को पहचाना, समझा और देश हित में, बिहार के हित में जो ऐतिहासिक और साहसिक फैसला लिया, फिर से महागठबंधन बनाई आदरणीय लालू प्रसाद जी, श्री नीतीश कुमार जी, श्री तेजस्वी यादव जी ने बड़े उद्देश्य के लिए बनाई। उपेंद्र कुशवाहा जी भी साथ थे, उस समय उनको ये याद नहीं आई।
लेकिन सर,
अब वो राग अलाप रहे हैं क्योंकि सांप्रदायिक शक्तियों के गोद में खेल रहे हैं। अब इससे बड़ी भूल उनके लिए और कुछ नहीं हो सकती है। हमें इस पर ज़्यादा कुछ नहीं कहना, लेकिन कहीं पर निगाह है, कहीं पर निशाना, खोज रहे हैं नया ठिकाना, तो हमें
नए ठिकाने की बात आ रही है, लगातार देखा गया था कुढ़नी उपचुनाव हुए, गोपालगंज मोकामा भी आपके सामने है। बड़ा सवाल तो यही खड़ा हो रहा है कि जदयू गई महागठबंधन में, लेकिन महागठबंधन को इससे फायदा नहीं हुआ। कुढ़नी भी आप हार गए, गोपालगंज भी आप हार गए, तो शायद इसलिए उनको लग रहा है कि महागठबंधन में जाने की वजह से जदयू कमजोर हो रही है, इसलिए लगातार वो सवाल खड़े कर रहे हैं।
देखिए माँ, देखिए जेडीयू आदरणीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में है और जेडीयू में जब आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी तीसरी बार गए, पहले तो उनका दिल टूटा, सांप्रदायिक शक्तियों के साथ थे, वहां से दिल टूटा, हम लोगों के साथ आए। फिर उन्होंने जो रजमाइश की, अपना चुनाव भी लड़े 2020 में, फिर से आदरणीय नीतीश कुमार जी के साथ गए। तो जेडीयू जिस समय आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी गए उस समय से और मजबूत हुई, चूंकि महागठबंधन में जेडीयू आई।
लेकिन दो चुनाव आप हारे भी हैं, ये भी तो
भाई वो सीट हमारा था गोपालगंज का, उसका मार्जिन कितना कम हुआ। और कुढ़नी में, कुढ़नी में अगर हम हारे तो ये सबको पता है कि कुढ़नी का चुनाव का वहाँ पर स्थानीय स्तर पर ठीक है हार हार है, लेकिन उस हार से अगर कोई ये बहाना खोज रहे हैं, हार का बहाना बनाकर कहीं और ठिकाना खोज रहे हैं, तो ये भी जनता सब समझ रही है, देख रही है।
कुढ़नी आपका था ना,
और महागठबंधन किस तरह से बंधन मजबूत है, समाजवादियों का अंश और वंश है ना। समाजवादी अगर आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी हैं तो फिर समाजवादियों की सरकार बनी है और उनके वो भी साथ थे। आज जिस समय वो ये राग छेड़ रहे हैं, इसमें मनसा उनकी ठीक नहीं लग रही है, उनके मनसा पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
एक बात तो एक बात तो वो भी कह रहे हैं कि 2025 में मुख्यमंत्री का चेहरा कोई पिछड़ा वर्ग का हो, लवकुश का हो।
भाई ये तो जनता तय करती है ना, लोकतंत्र में जनता मालिक है और जनता ने झोली भरकर सभी पिछड़े, अति पिछड़े, दलित, महादलित, गरीबों ने, सभी ए टू जेड सभी लोगों ने, हमारे भाइयों ने अपना आशीर्वाद Tejashwi यादव जी के ओजस्वी प्रतिभा को दिया है। इस बात से कोई इनकार कर सकता है? तो बेवजह का बीजेपी का भाषा बोल करके आप चाह रहे हैं असली मुद्दे से ध्यान भटकाना, ये संभव है? इसलिए हम कह रहे हैं ये उनके लिए बड़ी भूल होगी अगर वो इस तरह से फिर से उन्हीं सांप्रदायिक शक्तियों के इशारे पर ये सारा काम करते हैं।
चलिए देखिए, उपेंद्र कुशवाहा जो है लगातार तो सवाल खड़े कर रहे हैं, अब देखना होगा क्या कुछ होगा। मृत्युंजय तिवारी थे कह रहे थे कि अगर सांप्रदायिक सांप्रदायिक शक्तियों के साथ वो मिल के काम करते हैं तो ये उनकी भूल होगी। पिछले बार भी वो जा करके आ चुके हैं। देखना होगा क्या कुछ आगे होगा। फिलहाल के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।